नमस्कार दोस्तों, Cook with Usha चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आज मैं आपके लिए बहुत ही बढ़िया रेसिपी लेकर आई हूँ। जी हाँ, आज हम बनाएंगे saunf ka sharbat, जिसे आप पाँच छः महीने के लिए स्टोर कर कर रख सकते हो। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, सौंफ ठंडक देने के साथ साथ हमें बहुत सी बीमारियों से दूर रखती है। कोलेस्ट्रॉल के लिए बढ़िया है, कफ के लिए, दिमाग के लिए, आँखों के लिए, पाचन शक्ति के लिए बहुत बढ़िया है। और पाचन शक्ति अच्छी रहेगी तो कब्ज भी नहीं होगा, जिसके कारण से मोटापा भी हमारे से दूर भागेगा। तो बहुत से फ़ायदे हैं इसके। रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए, अच्छी लगे प्लीज़ लाइक और शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। saunf ka sharbat बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कप यानी कि सौ ग्राम ली है मोटे वाली सौंफ। तो मोटे वाली सौंफ ही आप लीजिएगा। अब इसके अंदर हम इतना पानी डालेंगे कि अच्छे से डूब जाए। बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं डालना है और बहुत कम पानी भी नहीं होना चाहिए। अच्छी तरह से इसको आप मिक्स कर लीजिए जिससे कि सारी भीग जाए। और ये देखिए पंद्रह बीस मैंने ली है छोटे वाली इलायची, ये भी हम इसके अंदर डाल देंगे। तो दोस्तों, इलायची डालने से इसके अंदर फ्लेवर तो आएगा ही, लेकिन इलायची के बहुत सारे फ़ायदे भी होते हैं। जैसे कि इसमें एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, ब्लड प्रेशर के लिए बहुत बढ़िया है और बैड ब्रीथिंग के लिए अच्छा है, मतलब आपके मुंह में जो स्मेल पड़ती है ना वो नहीं पड़ेगी। तो बस अब अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इसे हम ढक कर रख लेंगे ओवरनाइट, ठीक है। तो ये देखिए, अब मिठास के लिए मैंने यहाँ ली है धागे वाली मिश्री। आप चाहें तो चीनी भी ले सकते हैं, लेकिन हम घर में बना रहे हैं तो हमें अच्छी चीज़ ही बनानी है। तो आप कोशिश कीजिए कि मिश्री ही लीजिए और धागे वाली जो देसी मिश्री होती है ना वो लेनी है। तो देखिए, धागे वाली मिश्री के भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। अगर बच्चों को नक्सीर वगैरह फटती है ना तो उनको आप धागे वाली मिश्री खिलाइए, हट जाएगी, तो उनकी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी और मुंह में भी बदबू नहीं पड़ती है, तासीर भी इसकी ठंडी होती है। तो मोटा मोटा इसको मैंने ग्राइंड कर लिया है। अब हम देख लेते हैं सौंफ को। तो देखिए, ओवरनाइट यानी कि पूरी रात मैंने इसे भीगने के लिए छोड़ दिया था। अच्छी तरह से ये फूल गई है, बहुत बढ़िया से इसका फूलना ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप कोशिश कीजिए कि ओवरनाइट ही इसे भिगोने के लिए रखिएगा। अब हम क्या करेंगे कि छन्नी में इसे छान लेंगे, जिससे कि इसका जो पानी है अलग हो जाएगा, क्योंकि इसे हमें करना है ग्राइंड। तो थोड़ा-थोड़ा करके आप इसे ग्राइंड कर लीजिए और पहले आप इसमें पानी मत डालिएगा, पहले आप ऐसे ही इसको ग्राइंड कीजिए, क्योंकि ये सॉफ्ट हो गई है, अच्छी तरह से ग्राइंड हो जाएगी। फिर उसके बाद आप इसमें पानी डालिएगा, ठीक है। और ये जो पानी बचा है ना सौंफ वाला, ये फेंकना नहीं है, ये काम का है, क्योंकि इसमें भी फ्लेवर है सौंफ का और इलायची का। तो ये देखिए, अब मैं इसके अंदर ये वाला पानी डालूंगी। सारा पानी ये लग जाएगा, लेकिन थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है।
तो थोड़ा-थोड़ा करके आप इसको पीस लीजिएगा अच्छी तरह से, बिल्कुल बारीक इसे पीसना है और पीसने के बाद इसे हम छान लेंगे। ये देखिए, तो देखिए किसी पतले कपड़े में इसे आप छान लीजिएगा। बहुत मोटा मतलब बहुत जालीदार कपड़ा नहीं होना चाहिए, मलमल का कपड़ा मैंने लिया है। छानने को हम देखिए छननी में भी छान सकते थे, लेकिन फिर अच्छी तरह से ये छनेगी नहीं, तो इसलिए आप कपड़े में इस तरह से पोटली बांधिएगा और फिर इसको प्रेस कर लीजिए। इसका सारा पानी हमें निचोड़ लेना है। तो अभी मैंने थोड़ी सी ग्राइंड की है, फिर उसके बाद हम और ग्राइंड करेंगे। तो इस तरह से थोड़ी-थोड़ी करके आप ग्राइंड कीजिए और सारे पानी को इस तरह से निचोड़ कर इकट्ठा कर लीजिएगा। और ये जो हमारी सौंफ बच गई है ना, इसे हम फेंक देंगे, ये किसी काम की नहीं है। आप चाहें तो गमले वगैरह में डाल सकते हैं खाद के रूप में, या फिर दाल अगर उबाल रहे हैं ताज़ी ताज़ी तो आप उसमें थोड़ा बहुत डाल सकते हैं। वैसे इसके अंदर फ्लेवर अब नहीं है, ये बिल्कुल वेस्टेज है। मैंने भी इसको यूज़ करके देखा तो किसी काम की मुझे नहीं लगी, इसलिए फिर मैंने इसको फेंक दिया। तो मैंने इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किया है। मैंने पहले सोचा कि काम की होगी, क्यों वेस्ट करनी है, लेकिन दोस्तों इसमें कोई भी फ्लेवर नहीं रहा है। अब इसे देखिए हम साइड में रख देंगे और यहाँ दो कप मैंने लिए हैं देखिए धागे वाली मिश्री के, और ये कूट लिए हैं। तो दो कप आपको लेने हैं मिश्री के या चीनी के, जो भी आप लेना पसंद करें, और एक कप लेना है पानी का। तो बर्तन के अंदर एक कप आप पानी का डाल दीजिए और दो कप डाल देंगे मीठे के। तो मीठे में आप चाहे चीनी ले रहे हो या चाहे फिर आप ले रहे हैं मिश्री। तो एक कप पानी, दो कप मिश्री, ठीक है। अब देखिए जैसे जैसे ये पिघलेगा ना तो थोड़े धागे भी बीच में रह जाते हैं, तो ये आप निकाल लीजिएगा। तो दोस्तों सारी सामग्री आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखी हुई मिल जाएगी। और वैसे मैं आपको बता दूं कि 100 ग्राम सौंफ के लिए मैंने 250 ग्राम मिश्री ली है, क्योंकि एक बोतल हम बनाएंगे शरबत की। तो देखिए मिश्री अच्छे से जब मेल्ट हो जाए ना, तब इसके अंदर आप डाल दीजिए सौंफ और इलायची का पानी, और 4-5 मिनट इसको आप मीडियम टू लो फ्लेम पर पका लीजिए। उसके बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा ग्रीन कलर, हरे वाला कलर इसमें डाल रहे हैं, क्योंकि हम रेस्टोरेंट स्टाइल बना रहे हैं और देखने में भी अच्छी लगनी चाहिए ना खाने के साथ साथ। तो अगर आपके पास कलर नहीं है या आप नहीं डालना चाहते तो मत डालिएगा, इससे फ्लेवर में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, सिर्फ देखने में अच्छी लगेगी, ठीक है। अब मीडियम फ्लेम पर इसको आप पका लीजिएगा। दोस्तों बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी बनती है ये। इसे आप दूध में या नींबू के साथ शरबत बनाकर ले सकते हैं। बच्चों को देखिए जब आप दूध देते हैं ना, बस चीनी की जगह ये डाल दीजिए और बहुत सारे इसके फिर बच्चों को फ़ायदे मिलने वाले हैं, टेस्टी भी उनको लगेगी। तो बहुत ही फ़ायदेमंद है, इसे आप ज़रूर से बनाइएगा। रेसिपी अच्छी लगे प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं फिर चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। तो देखिए अब पकाना कितना है वो भी मैं आपको बता दूं। जब ये थोड़ी चिपचिपी हो जाए ना, उतनी पकानी है, कोई एक तार की चाशनी नहीं बनानी है। तो देखिए जब इसको हम हिला रहे हैं, थोड़ा भारी सी कलछी हमारी लग रही है, पहले बहुत हल्का था, लेकिन अब जब ये इतनी पक गई ना, थोड़ी चिपचिपी हो गई, तो हमारी कलछी भी भारी हो जाती है जब हम इसको चला रहे हैं। तो बस इतना ही इसको पकाना है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा इसको नहीं करना है, नहीं तो फिर ये चाशनी के जैसे बन जाएगी और इसमें फिर क्रिस्टलाइजेशन होगा। तो बस जब ये चिपचिपा सा हो जाए, आप गैस को बंद कर दीजिए और इसको ठंडा होने दीजिएगा। बहुत से लोग इसमें सिट्रिक एसिड या नींबू का सत भी यूज़ करते हैं, लेकिन ये हमें डालने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे ही आपका शरबत चार पाँच महीने तक ख़राब नहीं होगा। अगर इसमें हम नींबू का सत डालेंगे ना, फिर दूध के साथ भी इसे हम यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो जब ये ठंडा हो जाए तब आप इसे डाल दीजिए बोतल के अंदर, गर्म नहीं डालना है। अगर गर्म डाल देंगे तो फिर ये ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा। और हाँ, कोशिश कीजिएगा कि कांच की बोतल में ही डालिएगा, प्लास्टिक की बोतल को आप अवॉइड कीजिएगा। अब दो तरह से इसे मैं आपको बनाना सिखाऊंगी, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। बोतल हमारी तैयार है। अब एक गिलास के अंदर डाल देंगे कटा हुआ नींबू, थोड़ी सी पुदीना की पत्तियां, हल्का सा इनको आप क्रश कर लीजिए और साथ में डाल दीजिए काला नमक, भुने हुए जीरे का पाउडर ऐड करेंगे, आप चाहे तो काली मिर्च भी डाल सकते हो। खूब सारे इसमें डाल देते हैं आइस क्यूब्स, दो तीन चम्मच डाल देंगे शरबत के, या आप टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हो। और ऊपर से हम पानी डालकर इसे थोड़ा सा स्टर कर लेंगे और डेकोरेट करेंगे इसे लेमन के स्लाइस के साथ। तो लीजिए आपका हेल्दी ड्रिंक जो है वो तैयार है। अब हम बनाएंगे दूध के साथ। तो दूध के साथ हमें इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है, बस आइस क्यूब्स डालकर शरबत डालिए और ठंडा दूध डालकर इसे आप सर्व कर सकते हो। टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसे डाल सकते हैं, इसमें हमें मीठा डालने की भी ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और जल्दी ही मिलूंगी एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।